कि विंटर का सीजन हो और घर्मर रूम हिटर ना हो तो बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता है इस कड़ाके की ठंड में घर्मर रूम हिटर आजर आपको मिल जाता है तो आज हम बात करने वाले हैं महराजा के रूम हिटर के बारे में तो फ्रेंड यह आजातहा है महाराजा का रूम हिटर जो लावा के नाम से आजाता है यह जो रूम हिटर आजाता है यह बारा सु वाट के अंदर आपको मिल जाता है इसमें तरन करने के लिए जैसा कि आप यह देख सकते हैं यह 180 डिग्री तक जो है रोटेट करने का काम करता है इस महराजे हिटर के अंदर आपको तीन बटन मिल जाते हैं अब जो है इसके अंदर जो है एक रोट जो है जननी चालो होगी है उसके अगर आप दो बार अगर प्रेस करते तो 400 यानि कि आप इसमें दो रोट जला सकते हैं उसके अलाओ यह आजा का 3 यानि कि 3 रोट उसके अलाओ अगर आपको लगता है कि एक रूम में हीटिंग अगर ज्यादा हो रही है तो आप यहां से एक रॉट को कम कर सकते हैं उसके अलाव या जागा दूसरा रोट को कम करने के लिए यह तीसरा रोट को कम करने के लिए उसके अलाव जैसे अगर आपको रोटेशरी अगर आपको करनी है आपको अगर जो हीटर है अगर आपको इधर अधर रोटेट करना है तो आप रोटेट भी कर सकते हैं जैसे कि मैं रोम हिटर पर हाथ लगा देता है तो जाता है जैसा कि आप दुबारा गर चालू करना चाहते हैं दूबारा आपको यह स्टेंड करना होता है और इस रूम हिटर के अंदर जो आपको कंपनी एक साल के आपको कंप्लीट वारंटी दे रही है जिसके अंदर जो आती है तीन रॉट आ जाती है जिसके अंदर आपको कंपनी तीनों रॉट की वारंटी दे रही है और प्लस एक सा आपको complete warranty area extra part कि यह जो महराजा का रूम हिटर आता है इससे oxygen जो होती है बॉन नहीं होती है यह जो है रूम में hitting परपस से बहुत अच्छा रहता है और जैसे कि आपने अधर रूम हिटर देखे होंगे तो जैसे ब्लोर अगरा आता है उनमें क्या होता है कि रूम में जो oxygen होत आती है जिसे सांस वगरा लेने में दिक्कत होती है और यह महराजा का रूम हिटर आ जाता है इससे oxygen जो होती है ब्लोक नहीं होती है और यहार रूम में छोटे बच्चों के लिए कि लिए सही रहता है तो friend आइ होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो किर्पिया चैनल को लाइक करना और subscribe करना ताकि होम अप्लाइन से से related video की पूरी जानकारी आप लोगों को मिल सके और उसके अलाओ अगर आपकी कोई query है तो आप comment में अपनी राय दे सकते हैं इसके अलाओ home appliances से related video की कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप comment section में अपनी राए दे सकते हैं भन्यवाद